नमस्कार शिक्षार्थियों, NIOS के स्टूडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम भारतीय दर्शन कोड संख्या तीन सौ सैंतालीस पुस्तक दो के अध्याय तेरह ADHYASLAKSHANA VICHAR पर चर्चा करने जा रहे हैं। हमारे सामने एक बड़ी तत्वमीमांसीय समस्या है अद्वैत वेदांत में कि ब्रह्म एक है, पर यह अनेक जीवों में किस प्रकार से उपस्थापित होता है, यह अनेक जीवों के रूप में किस प्रकार अभिव्यक्त होता है। साथ ही जो आत्मन, जो आत्म तत्व न ज्ञाता है, न करता है, न भोगता है, वही जीव ज्ञाता, कर्ता और भोक्ता क्यों बन जाता है? यह जीव इस संसार में वस्तुओं का ज्ञान अर्थात लौकिक व्यवहार क्यों करता है? यह जीव इस जगत में यज्ञ आदि कर्मकांड क्यों करता है? यह जीव इस संसार में आकर के और अपनी मुक्ति के लिए अद्वैत वेदांत इत्यादि मोक्ष शास्त्रीय ग्रंथों का अध्ययन क्यों करता है? साथ ही यह जो शुद्ध ब्रह्म है वो इस जगत का आश्रय कैसे है? तो इन सब प्रश्नों का जो उत्तर है वो है अध्यास। अर्थात अध्यास के माध्यम से ही ये समस्त चीज़ें अद्वैत वेदांत में संभव हो पाती हैं। तो हम आज इस पाठ के अध्ययन के दौरान अध्यास सिद्धांत की आवश्यकता का ज्ञान प्राप्त करेंगे। साथ ही हम ये जानेंगे कि अध्यास शब्द का क्या अर्थ है, अध्यास का लक्षण क्या है, अध्यास के भेद कितने हैं, अध्यास का क्या परिणाम है, और लौकिक और शास्त्रीय व्यवहार जो है वो अध्यास पे किस तरह आधारित है, अर्थात व्यक्ति किस तरह अज्ञानी होकर के लौकिक और शास्त्रीय व्यवहार करता है। तो सबसे पहले है अद्वैत वेदांत में अध्यास सिद्धांत की आवश्यकता। देखिए, अद्वैत वेदांत में एकमात्र जो सत्ता मानी है उसकी मानी है ब्रह्म की, इसीलिए इसको कहते हैं अद्वैत। अर्थात जो दो नहीं है एक ही है। ब्रह्म सत्यम जगन मिथ्या जीवो ब्रह्मैव नापर है, अर्थात ब्रह्म सत्य है, जगत मिथ्या है और जीव जो है वो ब्रह्म ही है, उससे पृथक नहीं है। तो यह ब्रह्म कैसा है? वह एक है, चेतन है, साक्षी है और सर्वव्यापक है। ये चार विशेषण ब्रह्म के दिए हैं। एक है एक, दूसरा है चेतन, जड़ नहीं है, साक्षी है, न ज्ञाता है, न करता है, न भोगता है, और सर्वव्यापी है, एक स्थान पर विद्यमान नहीं है, अपितु सभी जगह विद्यमान है। श्वेताश्वतरोपनिषद में कहा गया है, एको देव सर्वभूतेषु गूढ़ है, सर्वव्यापी सर्वभूतांतरात्मा, कर्माध्यक्ष है, सर्वभूतादिवास है, साक्षी चेता केवलो निर्गुणश्च है। अर्थात वह जो ब्रह्म है वह एक है, समस्त वस्तुओं में गूढ़ है, अर्थात सभी वस्तुओं में विद्यमान है, सर्वव्यापी अर्थात सभी जगह सर्वव्याप है, जैसे आकाश है, सर्वभूतांतरात्मा समस्त भूत अर्थात पंच महाभूत जो हैं, मनुष्य जो हैं, वृक्ष जो हैं, नदियां हैं, इन सभी में विद्यमान है। कर्माध्यक्ष है अर्थात सभी के कर्मों पर नियंत्रण है जिसका, सर्वभूतादिवास है, साक्षी चेता केवलो निर्गुणस्य है कि वह एक है, चेतन है, साक्षी है और निर्गुण है। अब यहाँ प्रश्न उठता है कि जब ब्रह्म निर्गुण है तब वह अनेक जीवों में अभिव्यक्त कैसे होता है? तो इसका उत्तर है अध्यास। अर्थात अध्यास के माध्यम से जो ब्रह्म है वह अनेक जीवों में, जगत में इत्यादि इस जगत की अनेक प्रक्रियाओं में अभिव्यक्त होता है। सबसे पहले हम देखते हैं कि अध्यास की आवश्यकता क्या है। अध्यास अद्वैत वेदांत का प्रयोजन क्या है? अद्वैत वेदांत का प्रयोजन है अध्यास का नाश, अज्ञान का नाश। वेदांत सार में कहा है तदेक्य प्रमेयगता अज्ञान निवृत्ति ही, अर्थात जीव और ब्रह्म के ऐक्य में जो बाधक अज्ञान है उसकी निवृत्ति करना। अध्यास क्या करता है? ब्रह्म के मूल स्वरूप को, सच्चिदानंद रूप को ढक लेता है और उसके अन्य रूपों को उद्भवित करता है, जिससे जीव इस संसार में फंसकर बंधन युक्त हो जाता है। तो उसका नाश करना अद्वैत वेदांत का प्रयोजन है। ब्रह्मसूत्र अध्यास भाष्य में आचार्य शंकर ने स्वयं कहा है, अश्या अनर्थ हेतो हो प्रहाणाय आत्मैकत्व विद्या प्रतिपत्तये सर्वे वेदांता आरभ्यन्ते। अर्थात इस अनर्थ का जो प्रमुख कारण है, क्या? अध्यास। अश्या अनर्थ हेतु हो प्रहाणाय, इस अनर्थ के हेतु के नाश के लिए तथा जीव और ब्रह्म के एकत्व के प्रतिपादन के लिए आत्म एकत्व विद्या प्रतिपत्तये सर्वे वेदांता आरभ्यन्ते, समस्त वेदांतों का आरंभ किया जाता है। तो यहाँ दो चीज बताई, अश्या अनर्थ हेतु हो प्राणाय अर्थात अध्यास का नाश करने के लिए और एक जीव ब्रह्मैक्य का ज्ञान कराने के लिए। जीव और ब्रह्म में ऐक्य का ज्ञान तब तक नहीं होगा जब तक अध्यास का नाश नहीं होगा, जब तक अज्ञान का नाश नहीं होगा। इसीलिए अध्यास के ज्ञान की आवश्यकता है। ब्रह्म मूल रूप में न तो करता है, न भोगता है, न ज्ञाता है, पर वही जीव के रूप में कर्ता, भोक्ता और ज्ञाता के रूप में आ जाता है। तो यह क्यों आता है? इसका उत्तर है अध्यास के कारण। इसलिए अद्वैत वेदांत में अध्यास सिद्धांत की आवश्यकता है। अब सबसे पहले इस सिद्धांत को जानने से पहले हम यह जान लेते हैं कि अध्यास जो शब्द है उसका अर्थ क्या है। अधि उपसर्ग, असु क्षेपणे धातु तथा घय प्रत्यय से अध्यास शब्द की व्युत्पत्ति होती है। अधि मतलब ऊपर, अस मतलब फेंकना या क्षिप्त करना, और घय जो प्रत्यय वो भाव और कर्मार्थ में प्रयुक्त होता है। तो इसका अर्थ हुआ एक वस्तु के ऊपर दूसरी वस्तु जो वो है ही नहीं को भ्रमवश अथवा संस्कारवश फेंकना या क्षिप्त करना अध्यास है। उदाहरण क्या है? रस्सी पर सर्प को भ्रमवश क्षिप्त करना। जैसे आपने अंधेरे में क्या किया कि रस्सी को देखकर सर्प उसको समझ लिया। अब आपने क्या किया, एक वस्तु को दूसरी वस्तु पर भ्रमवश फेंक दिया या क्षिप्त कर दिया, तो रस्सी पर सर्प को भ्रमवश क्षिप्त करना। दूसरा है आत्मा पर जीव को संस्कारवश क्षिप्त करना, अर्थात ब्रह्म जो है न वो क्या ज्ञाता है, न वो करता है, न भोगता है, पर आप क्या करते हो, अपने आप को ज्ञाता, कर्ता और भोक्ता समझने लग जाते हो। तो एक वस्तु पर दूसरी वस्तु को संस्कारवश, क्योंकि अनेक जन्मों के आपके संस्कार हैं जिसमें आप ज्ञाता, कर्ता और भोक्ता रहे हो, तो अपने उन्हीं संस्कारों को आप ब्रह्म पर थोप करके जीव बन जाते हो। दैट इज कॉल्ड अध्यास, सुपर इम्पोजन।
अब अध्यास, हमने जाना कि अध्यास का अर्थ क्या है। अब हम जानते हैं कि अध्यास का लक्षण क्या है। आचार्य शंकर ने ब्रह्मसूत्रों पर जो भाष्य लिखा उसका नाम है शारीरक भाष्य, उसको हम शांकर भाष्य भी कहते हैं, ब्रह्मसूत्र शांकर भाष्य। आचार्य शंकर की भाष्य लिखने की एक स्टाइल है कि वो जब कभी भाष्य लिखते हैं तो उसके पहले एक प्रस्तावना लिखते हैं, उपोद्घात लिखते हैं, भूमिका लिखते हैं। यहाँ ब्रह्मसूत्र पर जब उन्होंने भाष्य लिखा तो उसके पहले एक प्रस्तावना लिखी कि ये हम भाष्य लिखने क्यों जा रहे हैं, उस प्रस्तावना का नाम है अध्यास भाष्य। तो आचार्य शंकर ने वहां अध्यास की बड़ी सुंदर चर्चा की है। आचार्य शंकर ने अध्यास के तीन लक्षण दिए वहां, जिसमें सबसे प्रधान लक्षण दिया है स्मृति रूप है परत्र पूर्व दृष्टावभास है, अर्थात स्मृति रूप है। यहाँ तीन पद हैं, स्मृति रूप है एक, परत्र दो और पूर्व दृष्टावभास है तीन। स्मृति रूप का मतलब क्या है? स्मृति रूपम इव रूपम यस्य, अर्थात जिसका स्वरूप स्मृति के समान है। स्मृति में क्या होता है कि जैसे आपने दिल्ली में देवदत्त को देखा और आपको ये पता था कि यह देवदत्त मुझे मुंबई में भी मिला था, तो मुंबई वाले देवदत्त का आपको स्मरण हो गया। तो स्मृति में क्या होता है कि उसका जो विषय होता है वो उसके पास नहीं होता, असन्निहित होता है, अर्थात दूर होता है। तो असन्निहित विषयत्व जिसका है वो है स्मृति रूप। स्मृति के समान अध्यास का रूप होता है। पर स्मृति में और अध्यास में एक अंतर होता है कि स्मृति जो है वो संस्कार से उत्पन्न होती है और अध्यास जो है वो भ्रम से उत्पन्न होता है। इसलिए संस्मृति को कभी प्रमाण की कैटेगरी में नहीं रखा जाता। दूसरा होता है परत्र। पर शब्द से सप्तम्यर्थ में तरल प्रत्यय करने पर परत्र शब्द व्युत्पन्न होता है, जिसका अर्थ है अपने से भिन्न अधिकरण में। तीसरा है पूर्व दृष्टावभास है। इससे आशय है पूर्वदृष्ट का संस्कारवश अवभास या बाधित ज्ञान। अवभास कहते हैं अवमतोभास है, ऐसा ज्ञान जो बाधित हो चुका हो, अर्थात पूर्वदृष्ट का संस्कारवश बाधित ज्ञान। तो अब इसका अर्थ क्या हो गया? स्मृति रूप तथा पूर्वदृष्ट का, सर्प का अथवा अनात्म का, देह इंद्रिय अंतःकरण और जगत का संस्कारवश परत्र रज्जु अथवा ब्रह्म में जो अवभास है वह अध्यास है। कहने का आशय क्या है कि आपने जब अंधकार में सर्प को देखा तो यह जो सर्प है उसकी दो विशेषण है कि यह सर्प एक तो आपको स्मृति में रहा है, आपने पहले सर्प को देखा तो उसकी स्मृति आ गई, रस्सी को देखकर आपको सर्प का भ्रम हो रहा है। दूसरा, यह आपका पूर्व में देखा गया है, तो स्मृति रूप और पूर्वदृष्ट सर्प का आप रस्सी पर जो अवभास कर रहे हो वो अध्यास है। उसी प्रकार क्या है कि जो अनात्म तत्व है, ये क्या है, अनात्म तत्व का आप आत्म तत्व में अवभास कर रहे हो वो, वो अवभास है। अब ये जो आपका जीव है ये स्मृति रूप है और पूर्वदृष्ट है, उसका आप परत्र अर्थात ब्रह्म में अवभास कर रहे हो, that is called अध्यास या सुपर इम्पोजन। अवभास किसको कहते हैं? अव अर्थात बाधित, भास मतलब ज्ञान, वह ज्ञान जो कालांतर में बाधित हो जाता है।
जैसे आपने जब रस्सी में सर्प को देखा अंधकार में तो आप डर गए, पर धीरे धीरे जब उसके पास में गए और रस्सी को जब आपने पकड़ लिया, तब आपको पता लग गया यह सर्प नहीं, यह तो रस्सी है। तो वो जो सर्प का जो ज्ञान था वो रस्सी के ज्ञान से बाधित हो गया। उसी प्रकार अभी आप इस जगत में ज्ञाता, कर्ता और भोक्ता बने हुए हो, इस जगत में बंधन युक्त हो रहे हो, इस जगत में आमोद प्रमोद कर रहे हो, पर जब आपको आत्म तत्व का ज्ञान हो जाएगा, ब्रह्म का ज्ञान हो जाएगा, तो ये जो संसारिक ज्ञान है इसका बाध हो जाएगा। इस प्रकार अधिष्ठान के ज्ञान से, अर्थात रस्सी और ब्रह्म के ज्ञान से सर्प तथा इस जगत का जो ज्ञान है वो बाधित हो जाता है। अब अध्यास का जो दूसरा लक्षण है वो है अध्यासो नाम अतस्मिन तद्बुद्धि रित्यवोचाम, अर्थात जो जैसा नहीं है उसमें वैसा ज्ञान अध्यास है। अब ब्रह्म जो है वो कैसा नहीं है? ब्रह्म अकर्ता है, अभोक्ता है और अज्ञाता है, अर्थात न तो वो करता है, न वो भोगता है, न वो ज्ञाता है। उसमें क्या है कि जीव को आपने कर्ता, भोक्ता और ज्ञाता बना दिया, तो यह अध्यास है। जो जैसा नहीं है, ब्रह्म जैसा नहीं है, उसमें जीव होने का ज्ञान अध्यास है। रस्सी सर्प नहीं है, पर अंधकार में आपने रस्सी में क्या कर दिया? सर्प का ज्ञान कर दिया। जो जैसा नहीं है उसमें वैसा ज्ञान कर लिया। आप बीच पर जा रहे हैं और आपने सीप को देखा और सीप चूंकि चांदी की जैसी चमकती है, इसलिए आपने उसको चांदी समझ के और उठाने का प्रयास किया, तो यह जो ज्ञान है, यह ज्ञान भी अध्यास है। जो जैसा नहीं है, सीप जैसा नहीं है, सीप चांदी नहीं है पर उसको आप चांदी समझ लेते हो, रस्सी सर्प नहीं है पर उसको आप सर्प समझ लेते हो, ब्रह्म ज्ञाता करता भोक्ता नहीं है पर उसको आप ज्ञाता करता भोक्ता समझ करके स्वयं जीव बन जाते हो, तो ये जो है ये अध्यास है। तीसरा जो लक्षण है वो आचार्य शंकर ने दिया, अन्यस्य अन्य धर्मावभासता इति न व्यभिचरति, अर्थात अन्य वस्तु की अन्य के धर्म के रूप में अवभास। जैसे ब्रह्म जो है उसका जीव के धर्म जो है ज्ञाता कर्ता और भोक्ता के रूप में अभिव्यक्त हो जाना, यह अध्यास है। रस्सी जो है वो सर्प के धर्म, रस्सी स्वयं जड़ है परंतु वह क्या करती है चेतन के रूप में, सर्प तो चेतन वस्तु है तो उसके रूप में वह अवभाषित होती है, तो यह भी अध्यास है। अध्यास को एक और नाम से अद्वैत वेदांत में पुकारा जाता है, वह है अध्यारोप। अध्यारोप का लक्षण वेदांत सार में सदानंद योगेंद्र करते हैं, असर्प भूतायाम रज्जौ सर्पारोपवद वस्तुन्य वस्त्वारोपो अध्यारोप है। असर्प भूतायाम, जो सर्प नहीं है ऐसी रस्सी में सर्प के आरोप के समान वस्तु में अवस्तु का जो आरोप है वो अध्यारोप है। अर्थात आपने अंधेरे में क्या किया कि रस्सी को देख करके सर्प समझ लिया। अब रस्सी सर्प तो नहीं है, पर जो रस्सी सर्प नहीं है उसमें आपने सर्प का आरोप कर दिया। उसी प्रकार वस्तु जो है, वस्तु क्या है? ब्रह्म, और अवस्तु क्या है? ये संपूर्ण अज्ञाना जड़ समूह, अर्थात यह संपूर्ण देह इंद्रिय अंतःकरण जगत, यह सब अस्त अवस्तु है और उसका आरोप आप वस्तु अर्थात ब्रह्म में कर लेते हो, तो इसको कहते हैं हम अध्यारोप।
इस प्रकार हमने आज जाना कि जो है अध्यास जो है उसकी अद्वैत वेदांत में आवश्यकता क्या है, अध्यास का लक्षण क्या है। तीनों लक्षण हमने देखे, साथ ही अध्यास तथा अध्यारोप की साम्यता भी हमने देखी। मैं आशा करता हूं कि हम सभी ने अध्यास के लक्षण तथा उसके स्वरूप पर सम्यकतया विचार किया। शिक्षार्थी उसको भली प्रकार अवगमित किए होंगे, उसका बोध शिक्षार्थियों को हुआ होगा। इसी आशा के साथ हार्दिक धन्यवाद।